छोटे छोटे प्रयास, छोटे छोटे प्रयास बड़ा परिवर्तन लाते हैं, बड़ा परिवर्तन लाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आज हम ऐसे लॉ की बात करेंगे जहां पर आप अपने क्लाइंट को किस तरह से influence कर सकते हैं, किस तरह से प्रभावित कर सकते हैं। और यदि इनमें से कोई भी लॉ आपकी कंपनी में, आपके प्रोडक्ट में, आपकी सर्विस में इंप्लीमेंट हो तो ज़रूर उसे इंप्लीमेंट करें ताकि आप एक बहुत बड़े मार्केट शेयर को कैप्चर कर सकें। नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer and motivational speaker, आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तो आज मैं डिस्कस करने जा रहा हूं लॉ ऑफ इन्फ्लुएंसर्स का, उन लोगों के सिद्धांतों का जिन्होंने किसी ना किसी तरह से मार्केट में अपने क्लाइंट को और बहुत बड़े मार्केट शेयर को influence किया है। And the first law is law of leadership in a category. Friends, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप global leader हैं या नहीं, फर्क इस बात से पड़ता है कि आप अपनी इंडस्ट्री में एक अपनी कैटेगरी में leader हैं या नहीं। आपको ऐसे फार्मूलाज को अडॉप्ट करना होगा जिसकी वजह से आप एक डिफरेंट कैटेगरी में लीडरशिप को होल्ड कर सकें। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारी कंपनीज एक डिफरेंट क्राइटेरिया में, डिफरेंट सेगमेंट में, डिफरेंट प्रोस्पेक्टिव सेक्टर में अपनी लीडरशिप को स्ट्रांग बनाती हैं। आपको ये समझना होगा कि आपका प्रोडक्ट किस तरह से आपकी इंडस्ट्री में एक लीडरशिप क्रिएट कर सकता है। And if you really want to influence your client और market share, you have to work on law of exclusivity. मतलब आपके कौन-कौन से प्रोडक्ट या कौन-कौन सी सर्विसेज exclusively आपने डिजाइन की हैं। जैसे आपने देखा होगा कि this program is available on Netflix only, मतलब exclusive with Netflix. This program is available only in Amazon Prime. This product is available on Amazon only. मतलब आपके प्रोडक्ट या आपकी सर्विसेज exclusively कहां पर अवेलेबल है। जब आप एक्सक्लूसिव वर्ड का प्रयोग करते हैं, एक्सक्लूसिव मार्केट शेयर का प्रयोग करते हैं, तो बहुत सारे क्लाइंट आपके प्रोडक्ट को exclusively सर्च करते हैं। And the next, law of division. Friends, बहुत सारी कंपनी सेम प्रोडक्ट बनाती हैं लेकिन उसके बावजूद भी वो डिफरेंट डिफरेंट डिवीजन में अपना बहुत बड़ा मार्केट शेयर रखती हैं। जैसे शू मैन्युफैक्चरिंग एक बहुत बड़ा सेक्टर है लेकिन उसके बावजूद भी बहुत सारी कंपनी अलग-अलग मार्केट शेयर को लीड करती हैं और साथ ही साथ अलग-अलग डिवीजन को भी लीड करती हैं। जैसे रिबॉक, प्यूमा, ये वो कंपनी है जो स्पोर्ट्स शूज में फेमस हैं, जबकि लिबर्टी, लखानी, बाटा ये वो कंपनी है जो फॉर्मल और इनफॉर्मल शूज में डील करती हैं। इसके बावजूद भी एक ही कैटेगरी में भी उन्होंने सब कैटेगरी डिवाइड की हुई हैं, अलग-अलग डिवीजन डिवाइड किए हुए हैं। जैसे मैं बात करता हूं रीबॉक शू के बारे में, तो Reebok shoe is a sports shoe manufacturing company. तो वहां पर आपको रनिंग के शूज अलग मिलेंगे, जॉगिंग के शूज अलग मिलेंगे, फुटबॉल खेलने के शूज अलग मिलेंगे, वॉलीबॉल के शूज अलग मिलेंगे, क्रिकेट के शूज अलग मिलेंगे। ठीक उस तरह से बाटा कंपनी स्कूल शूज अलग मिलेंगे, सीनियर सिटीजन्स के शूज अलग मिलेंगे, यूथ के शूज अलग मिलेंगे, फैशन ट्रेंडिंग शूज अलग मिलेंगे। अपने प्रोडक्ट को लेकर अपनी कंपनी में अलग-अलग डिवीजन क्रिएट करना ये भी बहुत बेहतरीन लॉ है जिसकी वजह से आप सेम सेगमेंट में होने के बाद भी नॉन कॉम्पिटिटिव मार्केट में बहुत बड़ा डिवीजन, बहुत बड़ा शेयर होल्ड कर सकते हैं। And the next law of candour. Friends, बहुत सारी कंपनीज अपनी कमियों को ही अपनी स्ट्रेंथ और पावर बना के मार्केट में अपने प्रोडक्ट को उतार देती हैं और उन कमियों को ही परिभाषा के रूप में, डेफिनेशन के रूप में, टैगलाइन के रूप में मार्केट में फेमस कर देती हैं। जैसे कुरकुरे का आपने ऐड देखा होगा, टेढ़ा है पर मेरा है। बिंगो का आपने ऐड देखा होगा, मैड एंगल, तीनों तरह से एक जैसा, मतलब एक ही डाई से एक ही तरह का प्रोडक्ट लगातार प्रोडक्शन में करते जा रहे हैं और अपनी इस कमी को छुपाने के लिए उन्होंने मार्केट डेफिनेशन बना ली, एक मार्केट की परिभाषा बना ली कि टेढ़ा है पर मेरा है, या बिंगो मैड एंगल, तीनों तरफ से एक जैसा। And the next law of acceleration. Friends, बहुत सी कंपनीज अलग अलग प्रोडक्ट अलग अलग सर्विसेज में डील करती हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो एकदम से देखती हैं कि मार्केट में किस तरह का ट्रेंड आया है, मार्केट में कंज्यूमर की डिमांड किस तरह की है, प्रोडक्ट किस तरह का चाहिए, सर्विसेज किस तरह की चाहिए, और ठीक बाकी सभी प्रोडक्ट्स के साथ साथ वो उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट में एक्सेलरेशन की स्पीड दबा देते हैं, जिसकी वजह से बहुत बड़ा मार्केट शेयर वो कैच कर लेते हैं। जैसे लेडीज वियर मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट अलग अलग कैटेगरीज में लेडीज के लिए बनाते हैं, लेकिन जैसे ही ट्रेंड में लेगिंग्स आई तो सारी की सारी कंपनीज ने लेगिंग्स का मैन्युफैक्चरिंग सेटअप तैयार कर लिया और एक बहुत बड़ा मार्केट शेयर कैप्चर कर लिया। And the next law of predictability. बहुत सारी कंपनीज एक प्रेडिक्टेबिलिटी पर भी काम करती हैं, वो ये अज्यूम कर लेती हैं, वो मार्केट फ्यूचर को देखते हुए ये मान लेती हैं, ये समझ लेती हैं कि कौन से प्रोडक्ट भविष्य में चलने वाले हैं, उनमें क्या चेंजेस आने वाले हैं। उसी की तरह से वो फ्यूचर प्रोडक्ट डिजाइन करके मार्केट का बहुत बड़ा शेयर पहले से कैप्चर कर लेती हैं। जैसे हुंडई एक कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, उनका सबसे पहला वेरिएंट आया पेट्रोल कार, फिर आया डीजल कार। अब उन्हें पता है कि आने वाले समय में पेट्रोल एंड डीजल दोनों की क्वांटिटी कम होने वाली है, उनके यूजर तेजी से बढ़ते जा रहे हैं, उसका प्राइस तेजी से बढ़ता जा रहा है। तो आज से ही हुंडई ने इलेक्ट्रॉनिक कार का वेरिएंट निकालना शुरू कर दिया और नेक्स्ट ईयर से मार्केट में हुंडई की इलेक्ट्रॉनिक कार आसानी से आप देख पाएंगे। मतलब उन्होंने फ्यूचर को प्रिडिक्ट करते हुए एक ऐसा प्रोडक्ट डेवलप कर लिया जो भविष्य में चलने की बहुत अधिक संभावना है। साथ ही साथ और फ्यूचर पॉसिबिलिटी को देखते हुए उन्होंने सोलर पावर से चलने वाली भी कार डिजाइन करना शुरू कर दिया, ताकि आने वाले समय में जब नई कंपनीज अपने प्रोडक्ट को डेवलप कर रही होंगी उस समय पर वो कंपनी अपने डेवलप्ड प्रोडक्ट को मार्केट में सेल कर रही होगी और एक बहुत बड़ा मार्केट शेयर एडवांस में अभी से कैप्चर कर लेंगे और लोगों के मन में एक गहरी छाप के रूप में अपने ब्रांड को एस्टेब्लिश कर लेंगे। फ्रेंड्स, हर व्यक्ति मार्केट में लीडर नहीं बन सकता, लेकिन कई बार law of duality भी काम करता है और ये law of duality ये कहता है कि एक सेगमेंट में एक प्लेयर कभी भी लीडर नहीं होता, उसके जैसे कई प्लेयर्स मार्केट में लीड करते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन आप law of duality में भी काम करते हैं तो भी बहुत बड़ा मार्केट शेयर आप कैप्चर कर सकते हैं। आज बहुत सारी कंपनीज में, बहुत सारे प्रोडक्ट्स में मार्केट में डुअलिटी का लॉ काम करता है। जैसे जितना फेमस पेप्सी है उसी तरह से कोक भी है। मतलब there are two different option, either I will go for Pepsi product और go for Coke product. Same McDonald and Domino's, दोनों का मार्केट शेयर बहुत बड़ा है। Same Puma and Reebok, like Hyundai and Honda. तो ठीक इस तरह से बहुत सारी कंपनीज डुअलिटी के कॉन्सेप्ट पे काम करती हैं और एक बहुत बड़ा मार्केट शेयर कैप्चर करती हैं। फ्रेंड्स, मैं पूरे विश्वास के साथ ये कहना चाहता हूं कि इन छह सिद्धांतों में से कम से कम तीन सिद्धांत आपकी कंपनी में जरूर लागू होते होंगे। आपको केवल जरूरत है तो इन सिद्धांतों को समझने की और अपने आप से एक प्रश्न करने की कि किस तरह से मैं अपने प्रोडक्ट, अपनी सर्विस और अपनी मार्केटिंग को लेकर इन सिद्धांतों का प्रयोग करके अपने बिजनेस को तेजी से डेवलप कर सकता हूं। अगर आपके मन में अपने प्रोडक्ट, अपनी सर्विसेज या अपने बिजनेस से रिलेटेड, उसके डेवलपमेंट से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे जरूर बताएं, ताकि अगली वीडियो में आपके प्रश्न का जवाब मैं दे सकूं। क्योंकि फ्रेंड्स, मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत बनके पूरे विश्व में अपना परचम लहरा सके, और ये तभी संभव है जब छोटे-छोटे गांव, छोटे-छोटे शहरों से और सभी देश के लोग बहुत बड़ा बिजनेस शेयर कैप्चर कर सकें। और ये तभी संभव है जब आप बेहतरीन लर्निंग करें और साथ ही साथ कॉर्पोरेट के सक्सेसेस के फॉर्मूलाज को यदि आप सीखना चाहते हैं तो mettas club का जो यूट्यूब चैनल है, इसमें हमने सभी कॉर्पोरेट्स के सीक्रेट्स को उजागर किया है। आप भी अपनी कंपनी को डेवलप करें, बिजनेस को नए आयाम और नए कीर्तिमान तक ले आ सकें। मैं dr amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।
अब आप भी अपनी ज्वेलरीज की वैरायटीज को माई आभूषण ऐप पे डाल सकते हो और सीधा ग्राहकों से जुड़ सकते हो। अभी डाउनलोड करें ऐप माय आभूषण।